हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको बताएंगे कि इस भीषण गर्मी में जो है आप अपने पौधों को किस प्रकार से बचा सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारा आम का पौधा है और इस पौधे पर आप देख सकते हैं गर्मी का कितना असर हो चुका है, क्योंकि आज के का जो हमारा टेम्परेचर है वो लगभग 40 के आसपास, यानी 40 से भी ऊपर हो चुका है और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना भयंकर टेम्परेचर है। एक ये पौधा है दोस्तों जिसको कि हम जो है रात को पानी हमेशा छिड़काव करते हैं और इस पर भी देखिए गर्मी का असर है, लेकिन हम जो है इस पर हर रोज़ डेली पानी का छिड़काव करते हैं जिससे कि यह पौधा अभी हरा भरा है। और आपको भी इसी प्रकार से कुछ ट्रिक्स देने वाला हूँ जिससे आपके या तो गमले में लगे हुए हैं या फिर ज़मीन में लगे हुए हैं पौधे, तो उसके लिए आपने क्या करना है, कौन से तरीके अपनाने हैं, कौन सी खाद देनी है जिससे कि आपका कोई भी पौधा जो है वो ना मरे और इस गर्मी से उसका बचाव किया जा सके। आ, मैं आपको पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा दोस्तों। देख लीजिए ये पौधा और एक और पौधा देखिए, ये भी देखिए कितना हरा भरा है। इसका कारण ये है दोस्तों, जैसे ही पूरी दोपहर की गर्मी होती है तो इस पर पौधे पर छांव आ जाती है, जिससे कि यह पौधे पर पूरा गर्मी का असर नहीं हो पाता। इसलिए जो है यह पौधा जो है अच्छी तरीके से ग्रोथ कर रहा है और अच्छे पत्ते ले रहा है। और इस तरीके से यह जो है पौधा हमारा झुलसने से यानी गर्मी के प्रभाव से अभी तक बचा हुआ है। लेकिन कुछ कीट्स का अटैक इस पर है जिसका कि हमने अब इसका इलाज कर दिया है। और कुछ और पौधे दिखाऊंगा मैं जो कि छाँव में है, उसका भी एक बहुत बड़ा असर छाँव का। ये देखिए, ये भी एक छाँव में खड़ा हुआ पौधा है जिस पर कि गर्मी का असर बिल्कुल भी नहीं है और अच्छी ग्रोथ दे रहा है। आप भी इस प्रकार से आप यदि आपके पास कोई भी पौधा है और फूल है या चाहे फलदार पौधे हैं या कुछ भी किसी भी प्रकार का पौधा है, तो उस पर जो है पहली बात तो आप जो ग्रीन शेड है वह लगाएं, नहीं तो आप अपने पौधे को अधिक से अधिक जो है वो ज़्यादा सनलाइट में डायरेक्ट, क्योंकि आजकल जो है सूर्य की किरणें सीधी हो चुकी हैं और उससे जो है ज़्यादा प्रभाव हो रहा है। मैं इस पौधे के बारे में बात करूं तो दोस्तों, इस पौधे के आसपास भी आप देखेंगे तो इसी प्रकार से घास फूस जो है वो पूरी तरीके से जल चुकी है और इस पर जो है मैं रात को जो है पानी का छिड़काव भी नहीं कर पाता। दूसरी बात है कि यह जो है एक मेरे द्वारा ग्राफ्टिंग पौधा है, मैंने इसको ग्राफ्ट भी कर रखा है।
और यह पौधा जो है थोड़ा थोड़ा चल तो चल चुका है, लेकिन इसमें जो है अभी देखिए आप किस प्रकार से जो है, आप इस प्रकार से यदि आपका कोई भी पत्ता हो रहा है तो उसमें सबसे पहले तो आप जो है रात को पानी का छिड़काव करना उचित समझें। रात को जो है पानी का छिड़काव करके ही सोएं। फुहार द्वारा जो है आप पानी का छिड़काव करें और यदि आप सुबह भी उसमें जो है पानी का छिड़काव ज़रूर कर दें, लेकिन उसको भरना नहीं है। यदि उसके जड़ें हर रोज़ आप पानी से भर दोगे तो उसमें फंगस लग जाएगी, चाहे आपका किसी भी प्रकार का पौधा है। दूसरा, आप जो है इसमें जो भी खाद देंगे, यानी सरसों की खली बेस्ट है, तो वह बहुत कम मात्रा में 24 घंटे के लिए भिगो करके आपने इसके पानी के साथ इसमें डालनी है और उसको फिर लगातार कई दिनों तक जो है पानी उसमें भर के रखना है। इस प्रकार से जो है दोस्तों आप अपने पौधे को किसी भी प्रकार की गर्मी से बचा सकते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से इसका निवारण गर्मी से निपटा जा सकता है। सरसों की खली बेस्ट है और मैं इस पौधे में मैंने सरसों की खली का ही डोज हर महीने में देता हूँ दोस्तों। कितना देता हूँ? सिर्फ 10 ग्राम 24 घंटे के लिए भिगो देता हूँ और उसके बाद जो है इसका मैं जड़ों में पानी के साथ एक लीटर पानी में मिला करके डाल देता हूँ। हर महीने में इसमें पक्का जो है इसका प्रयोग करता हूँ। आप भी प्रयोग करें, आपको भी इसका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। कुछ और मैं खाद गर्मी के लिए अलग से एक वीडियो बनाऊंगा कि किस प्रकार से जो है आप अपने पौधों में कौन कौन से खाद आप डाल सकते हैं। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो को देखने के लिए मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूं। वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank.